गुड मॉर्निंग बच्चों। प्यारे बच्चों, लास्ट वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था चेंज इन स्टेट के बारे में कि हम एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कैसे चेंज करते हैं। वहाँ जो भी प्रोसेस हो रहे थे हमने उनके बारे में भी पढ़ा था। फ्यूजन पढ़ा, कंडेंसेशन पढ़ा, सब्लिमेशन पढ़ा, वेपराइजेशन पढ़ा। हमने वहाँ जो फिनोमिना हो रहे थे उनके बारे में स्टडी किया। उसके बाद हमने पढ़ा एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में। बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उनके साथ रिलेट करेगा। हमने वहाँ पढ़ा बच्चों कि सी लेवल के ऊपर जो सी लेवल होता है वहाँ पे हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू मानते हैं 1 एटीएम, ठीक है। और जैसे जैसे हम हाइट पे आते हैं वैसे वैसे एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है, कम हो जाती है। यहाँ तक हमने कल पढ़ लिया था। आज जो हम पढ़ने वाले हैं ना बच्चों, सबसे पहला जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट, अब सुनना जरा तुम बच्चों, बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है। जैसे बच्चों हम ये कहते हैं ना पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस, लेकिन पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस हर जगह बराबर नहीं होता। दिल्ली में पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कुछ और होता है, शिमला में कुछ और होता है, और मतलब अलग-अलग जगह पे अगर हम जाएँगे ना तो बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू अलग-अलग हो जाती है। लेकिन हम तो किताबों में ये पढ़ते हैं पानी का बॉइलिंग पॉइंट फिक्स रहता है 100 डिग्री सेल्सियस। तो ये क्या है, बॉइलिंग पॉइंट वास्तव में है क्या है, हमने इसी के बारे में समझना है। और 100 डिग्री सेल्सियस जो हम किताबों में पढ़ते हैं वो क्या है। अगर बच्चों हम अपनी मान लिया हम रेवाड़ी में रह रहे हैं और रेवाड़ी में अगर मैं पानी का बॉइलिंग पॉइंट चेक करूँ तो 100 डिग्री सेल्सियस नहीं आएगा। वो कितना आएगा हम पढ़ेंगे आज सारी चीजें। सुनो ध्यान से, बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है। देखो बच्चों, मान लो मेरे पास वाटर है एक कंटेनर के अंदर, इस कंटेनर के अंदर मेरे पास पानी है, ठीक है। अब जो पानी के पार्टिकल है वो लगातार मोशन में रहते हैं, वाटर के पार्टिकल लगातार मोशन में होते हैं। और वाटर ही क्या, हमने तो पढ़ा था मैटर के पार्टिकल हमेशा मोशन में रहते हैं और वाटर भी अपने आप में एक मैटर है। तो इसके पार्टिकल लगातार मोशन में है और मोशन में है तो उनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, क्योंकि मोशन के कारण जो एनर्जी होती है उसको क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी। अगर पार्टिकल मोशन में है तो वो लगातार प्रेशर एक्सर्ट करते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ क्या है, ऊपर से एक प्रेशर लग रहा है जो कि दुनिया के हर सब्सटेंस के ऊपर लगता है, जिसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो लगता है वो एयर के वेट के कारण लगता है। कल मैंने पढ़ाया भी था तुम्हें ये। अब बच्चों जो वाटर के पार्टिकल हैं अगर मैं इनको हीट करना स्टार्ट करूँगा, ये जो पानी है मेरे पास इसको मैंने गर्म करना स्टार्ट किया, गर्म करना स्टार्ट किया तो ये जो पानी के पार्टिकल है इनका प्रेशर बढ़ने लगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ने लगी, तो ये बाहर जाना चाहेंगे, लेकिन इनको बाहर जाने से रोक रहा है ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ऊपर से प्रेशर लग रहा है, वो बाहर नहीं जाने दे रहा। लेकिन मैं गर्म करता गया, गर्म करता गया तो इन पार्टिकल का प्रेशर बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। एक टाइम ऐसा आया ये जो प्रेशर था वाटर के पार्टिकल का, ये वाला प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर दोनों बराबर हो गए। अब बराबर हो गए ना, तो इसके बाद ये वाला एटमॉस्फेरिक प्रेशर वाटर के पार्टिकल को बाहर जाने से नहीं रोक पाएगा। और हम पता क्या कहेंगे कि ये जो वाटर था ये वेपर में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो गया? वेपर में कन्वर्ट हो गया। तो जिस टेम्परेचर पे, जिस टेम्परेचर पे वाटर के जो पार्टिकल थे, वाटर के जो पार्टिकल थे उनका प्रेशर, उनका प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हुआ है, उस टेम्परेचर को बोलते हैं बच्चों बॉइलिंग पॉइंट। समझ में आ रही है बात? देखो वैसे हम जनरली किताबों में क्या पढ़ते हैं कि the temperature at which liquid convert into vapour, किसी लिक्विड का जब वेपर बनता है ना तो उस टेम्परेचर को हम बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। लेकिन नहीं बच्चों, ये सही डेफिनेशन नहीं है। एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है? The conversion of, conversion of liquid into vapour, लेकिन कब? At atmospheric pressure, atmospheric pressure के ऊपर। या मैं ये कह सकता हूँ द टेम्परेचर, वो टेम्परेचर जिस पे इस लिक्विड के पार्टिकल का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो गया। सही बात है यहाँ तक? तो बच्चों मैं डेफिनेशन लिखता हूँ। क्या एक डेफिनेशन तो ये है, the conversion of liquid into vapour at atmospheric pressure, at atmospheric pressure is known as, is known as boiling point, is known as boiling point. या मैं इसकी एक और डेफिनेशन लिख सकता हूं, और एक और डेफिनेशन है क्या? The temperature, the temperature, the temperature at which pressure of liquid, pressure of liquid will become equals to, Equals to atmospheric pressure, atmospheric pressure. बच्चों जिस टेम्परेचर के ऊपर इस लिक्विड का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हुआ है उस टेम्परेचर को मैं नाम दूँगा बॉइलिंग पॉइंट। सही बात है। और इस प्रोसेस को, जो ये प्रोसेस हुआ है ना, क्या लिक्विड का कन्वर्जन जो वेपर में हुआ है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर, इस प्रोसेस को नाम देते हैं बॉइलिंग का। ये प्रोसेस क्या नाम दिया जाता है? बॉइलिंग। ठीक है, मैं लिख भी सकता हूँ यहां बॉइलिंग होती क्या है, किसको हम बॉइलिंग बोलते हैं? The conversion of, the conversion of liquid into vapour at atmospheric pressure, at atmospheric pressure is known as boiling. इसको हम क्या बोलते हैं? Boiling is known as boiling. अब तुम कहोगे सर बच हमें कल तो ये बताया था कि वेपराइजेशन होता है, conversion of liquid into vapour, लेकिन बच्चों वहाँ मैंने ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं लिखा था। अगर कभी भी लिक्विड का कन्वर्जन वेपर में हो रहा है एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो हम उसको क्या नाम देंगे? बॉइलिंग नाम भी देंगे। ठीक है, सही है यहाँ तक। अच्छा अब सुनो आगे की कहानी हमारे पास क्या है। आगे की कहानी ये है कि जो बॉइलिंग पॉइंट होता है इसको कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। Factor affecting boiling point, factor affecting boiling point. Boiling point को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करेंगे हमें ये देखना है। सबसे पहला जो फैक्टर मैं पढ़ रहा हूँ ना, वो मैं पढ़ रहा हूँ nature of liquid. Nature of liquid, ध्यान से सुनो बच्चों जरा इसके बारे में, नेचर ऑफ लिक्विड के बारे में। देखो बच्चों मैंने क्या माना, मेरे पास दो लिक्विड है, एक ए है, एक लिक्विड है मेरे पास ए, और ए मैंने मान लिया पानी है, वाटर है, और एक लिक्विड है मेरे पास बी, और बी मैंने मान लिया ये जो बी है वो हनी है। हनी होता है ना, शहद जो होता है। अब बच्चों मैंने कहा इन दोनों लिक्विड में बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा। बॉइलिंग पॉइंट में हम क्या करते हैं, लिक्विड को हीट करते हैं, गर्म करते हैं। एक टाइम ऐसा आता है कि वो कन्वर्ट हो जाता है वेपर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर। जब वो कन्वर्ट होता है वेपर में तो हम उस टेम्परेचर को नाम देंगे बॉइलिंग पॉइंट का। लेकिन बच्चों हम एक बात तो लॉजिकली जानते हैं, क्या कि पानी और हनी, अगर मैं दोनों को देखूं तो हनी ज्यादा विस्कस है, ज्यादा गाढ़ा होता है, विस्कस होता है। उसके पीछे कारण क्या होता है? हनी के जो पार्टिकल होते हैं ना, उनके बीच में वाटर के कंपैरिजन में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा स्ट्रोंग है। अगर हनी के पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा स्ट्रोंग है ना, तो आसानी से उसके वेपर नहीं बनेंगे। वेपर में जब वेपर बनते हैं तो होता क्या है, पार्टिकल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना, मान लिया ये दो पार्टिकल है, इनके बीच में अट्रैक्शन है, अगर ये अट्रैक्शन स्ट्रोंग है तो ये आसानी से अलग नहीं होंगे, वेपर में कन्वर्ट नहीं होंगे। और आसानी से अगर वेपर नहीं बनेगा तो हमें ज्यादा हीट देनी पड़ेगी, ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा। इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट उस लिक्विड का ज्यादा होता है जिसके अंदर फोर्स ऑफ इंटरेक्शन स्ट्रोंग होते हैं। तो हनी का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा पानी के कंपैरिजन में। सही बात है। तो बच्चों लिक्विड का नेचर कैसा है इस बात पे डिपेंड करता है बॉइलिंग पॉइंट। अगर लिक्विड के अंदर force of interaction, force of attraction strong है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। सही है यहां तक? चलो मैं लिख देता हूं क्या, on increasing force of, on increasing force of interaction, या मैं बोल सकता हूं inter particle attraction in liquid, boiling point increase, boiling point बढ़ जाता है, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज। सही बात है। अगर किसी लिक्विड के अंदर फोर्स ऑफ इंटरेक्शन या इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन, एक ही बात है, अगर ज्यादा होता है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा। जैसे हनी का बॉइलिंग पॉइंट पानी के कंपैरिजन में ज्यादा होता है। क्लियर है यहां तक की बात? कोई बड़ी बात नहीं है बच्चों। अब अगले पॉइंट पे आते हैं, नंबर दो जो पॉइंट है, और कौन सा फैक्टर बॉइलिंग पॉइंट को अफेक्ट करता है? तो बच्चों दूसरा पॉइंट है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। बड़े काम का है ये बच्चों, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर ध्यान से समझना अभी तुम बच्चों, एक बात समझो तुम, मान लो मैं दिल्ली के अंदर हूं, ठीक है, और दिल्ली के अंदर मैं पानी को बॉईल कर रहा हूं, ये वाटर है ले रखा है मैंने और मैं इसकी बॉइलिंग कर रहा हूं कहां? दिल्ली में, दिल्ली में, ठीक है। और मेरा ही एक दोस्त है, फ्रेंड है, वो शिमला में है और शिमला में वो वाटर की बॉइलिंग कर रहा है।
ठीक है, उसने भी पानी लिया हुआ है, लेकिन वो कहाँ पे है? शिमला में है। ठीक है, अब दोनों ही जगह ऊपर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? दिल्ली में भी लग रहा है, शिमला में भी लग रहा है, सही बात है। लेकिन हमें एक बात का पता है, शिमला जो है वो हाई एटीट्यूड पे, हाइट पे है दिल्ली के कंपैरिजन में। दिल्ली के कंपैरिजन में शिमला हाइट पे है। और कल मैंने तुम्हें एक बात समझाई थी, जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं, हाइट पे जाते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू कम होती जाती है। इसका मतलब ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ये कम है, है कि नहीं? ये कम है दिल्ली के कंपैरिजन में, क्योंकि शिमला हाइट पे है, इसलिए ये वाला एटमॉस्फेरिक प्रेशर, शिमला में जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगेगा वो कम लगेगा दिल्ली के कंपैरिजन में, है कि नहीं? और बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है? क्या होता है boiling point? The temperature at which, at which pressure of liquid will become equals to atmospheric pressure. अगर ये एटमॉस्फेरिक का प्रेशर ज्यादा होगा तो हमें उस लिक्विड को ज्यादा टेम्परेचर, ज्यादा हीट देनी पड़ेगी उसका प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर करने के लिए। अब बच्चों यहाँ तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है, इसका मतलब यहाँ हमें, यहाँ हमें कम हीट करना पड़ेगा दिल्ली के कंपैरिजन में। बच्चों यहाँ बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ बच्चे पता क्या कहते हैं, कुछ बच्चे ये कहते हैं कि शिमला में है ना, शिमला में, आ, मतलब सर्दी ज्यादा होती है तो वहाँ बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। लेकिन बच्चों ये गलत बात है। अगर मैं दिल्ली और शिमला की बात करूँ ना, तो शिमला में बॉइलिंग पॉइंट कम होता है पानी का इन कंपैरिजन टू दिल्ली, और उसके पीछे रीजन है शिमला में, शिमला में एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, जिसके कारण बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है। बच्चों यहाँ नोट करने वाली बात है क्या, on increasing, on increasing atmospheric pressure, अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ता है, अगर ये बढ़ता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, then boiling point increase, then boiling point increase. यानी कि मैं ये कह सकता हूँ कि जो बॉइलिंग पॉइंट है, जो बॉइलिंग पॉइंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। बच्चों मैं यहाँ ये कह सकता हूँ कि अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बढ़ाऊँगा, अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बढ़ाऊँगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी लिक्विड का बढ़ेगा, सही है। और अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कम करूँगा, अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कम करूँगा तो बॉइलिंग पॉइंट लिक्विड का कम होगा। सही बात है, ठीक है। अब बच्चों बताओ दिल्ली और शिमला में बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा कहाँ होगा? बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा वहाँ होगा जहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा होगा, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर दिल्ली में ज्यादा होता है शिमला के कंपैरिजन में। तो मैं ये कहूँगा दिल्ली का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, मोर बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। और इसका बॉइलिंग पॉइंट, या मैं ये कह सकता हूँ हाई, मोर नहीं हाई लिख देता हूँ, हाई बॉइलिंग पॉइंट और low boiling point, low boiling point. अब तुम कहोगे कि सर वहाँ सर्दी पड़ती है तो ऐसा तो नहीं हो सकता वहाँ बॉइलिंग पॉइंट कम है। तो बच्चों अभी भी अगर मैं बात कहूँ ना, शिमला में ज्यादा टाइम लगेगा पानी को वेपर में कन्वर्ट करवाने के लिए इन कंपैरिजन टू दिल्ली, क्योंकि दिल्ली का नॉर्मल टेम्परेचर मान लिया मैंने 30 डिग्री सेल्सियस है, लेकिन शिमला का 5 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। अब दिल्ली के अंदर जो पानी का बॉइलिंग पॉइंट मैंने मान लिया 99.8, क्योंकि, अ, अगर मैं बात करूँ दिल्ली के अंदर भी 100 डिग्री सेल्सियस नहीं होता, 100 डिग्री सेल्सियस नहीं होता। 100 डिग्री सेल्सियस कब होता है ये भी तुम्हें बताऊँगा मैं। दिल्ली के अंदर लगभग 99.8 डिग्री सेल्सियस होता है, तो शिमला के अंदर लगभग 99 डिग्री सेल्सियस होगा, लगभग, एग्जैक्ट नहीं है बिल्कुल भी। अब सुनो ध्यान से समझना, दिल्ली के अंदर, दिल्ली में हमें 30 से 99.8 पे पहुँचना है और शिमला में 5 से 99 पे पहुँचना है। टाइम तो ज्यादा शिमला में लगेगा, 5 से यहाँ पे पहुँचना है, यहाँ 30 से यहाँ पे पहुँचना है, टाइम शिमला में ही ज्यादा लगेगा पानी की बॉइलिंग में। लेकिन जो बॉइलिंग पॉइंट है, जो बॉइलिंग पॉइंट की जो वैल्यू है वो शिमला में कम होती है, दिल्ली में ज्यादा होती है। जो बॉइलिंग पॉइंट, जो टेम्परेचर है, एक एक्यू-, अ, पर्टिकुलर टेम्परेचर है, उसकी वैल्यू चेक की जाती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बेस पे। तो यहाँ नोट डाल लेना बच्चों, बड़े काम का क्वेश्चन है ये, जब तुम सोल्व करोगे ना अपने असाइनमेंट तो उसमें भी मिलेगा ये वाला क्वेश्चन। क्या? Boiling point of water, of water is lower in Shimla than Delhi. This is because, this is because in Delhi atmospheric pressure, atmospheric pressure is higher than Shimla, higher than Shimla. Shimla के कंपैरिजन में एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा होता है दिल्ली के अंदर। और बच्चों अब बात यह है कि पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस कहाँ पे होता है, तो ध्यान रखना ये वाली बात भी, क्या, एट सी लेवल, जो सी लेवल होता है ना, जहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम वहाँ 1 मानते हैं, boiling point of water, boiling point of water water is 100 degree Celsius. अगर, अगर मैं देखूं दिल्ली, दिल्ली सी लेवल से ऊपर है और सी लेवल से अगर मैं ऊपर आ गया हूं तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाएगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। इसलिए दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 100 से कम होगा। सही बात है, यहां तक क्लियर है? कोई बड़ी बात नहीं है, सीधा सीधा कंसेप्ट था कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू अगर बढ़ती है तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, अगर कम होती है तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? एक तीसरा फैक्टर और है जो बॉइलिंग पॉइंट को अफेक्ट करता है। वो तीसरा फैक्टर सुनो तुम क्या होता है। बच्चों एक तीसरा फैक्टर और है, तीसरा फैक्टर है addition of non volatile substance. अगर मैं किसी नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस का एडिशन कर दूं तो भी बॉइलिंग पॉइंट बदल जाता है। अब ये नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस कौन सा होता है बच्चों, मैं बता दूं, नॉन वोलेटाइल का मतलब ये होता है वो सब्सटेंस जो वेपर में कन्वर्ट नहीं हो सकता। कल मैंने तुम्हें एक बात बताई थी, वेपर, वेपर किसके बनते हैं? वेपर उसके बनते हैं जिसकी रूम टेम्परेचर पे स्टेट लिक्विड है, जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है उसकी गैसियस फॉर्म को हम वेपर बोलते हैं। ठीक है, अब मैं तुमसे अगर कहूं कि क्या कभी शुगर के वेपर बन सकते हैं, तो भाई शुगर जो होता है वो रूम टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट में हो, होता है, इसलिए मैं कहूंगा शुगर के वेपर नहीं बन सकते। क्या साल्ट के वेपर बन सकते हैं? तो साल्ट के वेपर नहीं बन सकते। साल्ट की जो गैसियस फॉर्म है मैं उसको वेपर का नाम नहीं दूंगा, मैं वेपर नाम दूंगा केवल लिक्विड की गैसियस स्टेट को, और किसी को मैं वेपर का नाम नहीं दूंगा। नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस का मतलब बच्चों वो सब्सटेंस है जिनके वेपर ना बन सके, जिनके वेपर नहीं बन सकते हैं। अब नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस हमारे पास कौन-कौन से होंगे, तो मैं कहूंगा शुगर, साल्ट, ये जितने भी सॉलिड सब्सटेंस है ये सारे नॉन वोलेटाइल है। क्लियर है यहां तक की बात? चलो बच्चों अब आगे समझते हैं, देखो ध्यान से समझना तुम बच्चों। ये मेरे पास पानी है, ठीक है, वाटर है ये मेरे पास, पानी लिया हुआ है मैंने।
और ये जो पानी लिया हुआ है मैंने, इसको मैंने सी लेवल के ऊपर रख रखा है, और सी लेवल पे इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है, इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है सी लेवल पे वो कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस। सही बात है। अब मैंने क्या किया, इस वाटर में सोल्ट मिला दिया, थोड़ा सा, क्या मिला दिया, सॉल्ट, थोड़ा सा साल्ट मिला दिया इसमें। अब सोल्ट मिला दिया तो सोल्ट के पार्टिकल घुल गए इसमें हर जगह, घुल गए कि नहीं घुल गए सोल्ट के पार्टिकल। अब ये मैं बोलूँगा सोल्ट प्लस वाटर, ठीक है। अब इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होगा, हमें यही पढ़ना है कि अगर हम किसी नॉन वोलेटाइल सोल्यूट का, साल्ट का या शुगर का एडिशन कर देते हैं पानी के अंदर, तो बॉइलिंग पॉइंट वही 100 डिग्री सेल्सियस रहता है या बदल जाता है। तो बच्चों अभी समझेंगे इसके बारे में, देखना जरा ध्यान से। देखो, पहले जब मैं इस पानी का, इस वाटर का बॉइलिंग पॉइंट चेक कर रहा था, तो बॉइलिंग पॉइंट देखने के लिए मुझे गर्म करना पड़ेगा, हीट करना पड़ेगा, और जिस टेम्परेचर पे इसके वेपर बनेंगे उसको मैं क्या नाम दूँगा, बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, मैंने इसको गर्म करना स्टार्ट किया, अब पानी के पार्टिकल का प्रेशर बढ़ने लगा, बढ़ने लगा, तो वो बाहर जाने की कोशिश करने लगे। लेकिन जब वो बाहर जाने की कोशिश करने लगे ना, तो बीच में जब जाएँगे वो बाहर, तो रास्ते में उनको सोल्ट के पार्टिकल भी मिलेंगे। अब सोल्ट के पार्टिकल ऐसे होते हैं जिनके वेपर नहीं बनते, वो तो वहीं के वहीं रहेंगे। अब सोल्ट के पार्टिकल के तो वेपर बनते नहीं, पानी के पार्टिकल के वेपर बनते हैं, लेकिन ये जो सोल्ट के पार्टिकल बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो गए हैं, ये क्या करेंगे, वाटर के पार्टिकल को बाहर जाने में रो-, रुकावट पैदा कर रहे हैं, रेजिस्टेंस डाल रहे हैं, ऑब्स्ट्रक्शन डाल रहे हैं। यानी कि पानी के पार्टिकल यहाँ तो बड़े आराम से बाहर निकल रहे थे, लेकिन यहाँ बाहर जाना आसान नहीं है, क्योंकि ये जो सोल्ट के पार्टिकल बीच रास्ते में आ रहे हैं, ये रुकावट डाल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ वेपर बनने में डिफिकल्टी है इन कंपैरिजन टू वाटर। इसीलिए सोल्ट का जो सॉल्यूशन होता है, सोल्ट प्लस वाटर जो होता है, उसका बॉइलिंग पॉइंट पानी के कंपैरिजन में ज्यादा होगा, क्योंकि यहाँ जो सोल्ट है ना, वो वेपर बनने से रोक रहा है, आसान मतलब आसानी से वेपर नहीं बनने दे रहा है, इसीलिए हमें ज्यादा हीट करना पड़ेगा, ज्यादा गर्म प-, करना पड़ेगा वेपर बनाने के लिए, इसलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। क्लियर है बच्चों? मैं यहां लिख देता हूं इसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा होगा, ठीक है। तो मैं यहां डालता हूं addition of, addition of non volatile, non volatile solute will will obstruct या restrict, restrict the formation of vapour, रुकावट डालते हैं वेपर के फॉर्मेशन में। So boiling point of salt solution is higher than, is higher than water. पानी के कंपैरिजन में जो सोल्ट का सॉल्यूशन होगा बच्चों, उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। अगर हम एक नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड कर रहे हैं पानी के अंदर तो बॉइलिंग पॉइंट को बढ़ा देता है। क्यों बढ़ा देता है? क्योंकि अब वेपर आसानी से नहीं बनेंगे। ठीक है, यहाँ तक की बात। और बच्चों ये जो सोल्ट है ना, इसकी मैं, इसका जो अमाउंट है जितना ज्यादा लूँगा इसका, इस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट उतना ही ज्यादा होगा। यानी कि इस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड करता है मैंने इसमें कितना साल्ट मिलाया है। यहां नोट डाल के लिख देता हूं मैं कि जो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ा है, the increase, the increase in boiling point, increase in boiling point of salt solution depend on, depend on amount of salt. On increasing, on increasing amount of salt in water, boiling point increase. जितना ज्यादा तुम अमाउंट लोगे सॉल्ट का पानी के अंदर, उतना ही ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा। क्लियर है यहां तक की बात? तो बच्चों ये सारी कहानी जो अभी तक हमने पढ़ी ये बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पढ़ी, बॉइलिंग पॉइंट को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं इनके बारे में पढ़ी। क्लियर है यहां तक की बात? अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट। अगर इसमें कोई भी डाउट है तो मुझे बताना है, ग्रुप में मैसेज कर सकते हो या तुम मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो अगर तुम्हें कोई भी डाउट आता है तो। ठीक है। और बच्चों मैंने जो प्रॉब्लम सीट, जो असाइनमेंट तुम्हें दिया हुआ है वो कल तक सोल्व हो जाना चाहिए। सोल्व करके उसकी पीडीएफ बना के मुझे सेंड करोगे।
देखो बच्चों, आगे जो है हमारा अगला जो टॉपिक है वो है फ्रीजिंग पॉइंट। फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है? देखो बच्चों, फ्रीजिंग पॉइंट जैसे हमने बॉइलिंग पॉइंट पढ़ा वैसे ही फ्रीजिंग पॉइंट है, लेकिन फ्रीजिंग में क्या होता है, लिक्विड जो है वो सॉलिड में बदलता है। अभी जो हमने पढ़ा था लिक्विड किसमें बदला था, लिक्विड वेपर के अंदर बदला था या गैस के अंदर बदला था, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को हमने नाम दिया था बॉइलिंग पॉइंट, लेकिन अब वो सॉलिड के अंदर बदलेगा। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ द टेम्परेचर, डेफिनेशन लिखता हूँ, the temperature at which liquid convert into solid at atmospheric pressure, at atmospheric pressure, ठीक है ना बच्चों, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर। और यहाँ नोट करने वाली जो बात है वो क्या है, freezing point of, freezing point of water is 0 degree Celsius at sea level. ये जो 0 डिग्री सेल्सियस है ये सी लेवल के ऊपर है बच्चों, ठीक है, यहाँ तक की बात, ठीक है। और बच्चों इस फिनोमिना को जिसमें लिक्विड कन्वर्ट हुआ है सॉलिड के अंदर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर, इस फिनोमिना को नाम देते हैं फ्रीजिंग। मैं यहाँ फ्रीजिंग भी लिख सकता हूँ, क्या होता है freezing? The process, the process in which liquid convert into solid at atmospheric pressure, at atmospheric pressure is known as, is known as freezing. इसको हम नाम देंगे फ्रीजिंग का, ठीक है बच्चों। अच्छा एक बात बताओ, फ्रीजिंग जब होगी तो क्या होगा कि ये दो पार्टिकल लिक्विड फॉर्म में थे, लिक्विड में पार्टिकल थोड़े दूर दूर थे। जब फ्रीजिंग होगी तो सॉलिड बन जाएगा, सॉलिड बन जाएगा तो पार्टिकल नजदीक आ जाएँगे, है कि नहीं? यानी कि एक बात समझो तुम, अगर मेरे पास कोई लिक्विड है, मान लो मेरे पास एक ऐसा लिक्विड है जिसके पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग का मतलब पार्टिकल नजदीक नजदीक है। अगर मैं इस लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट देखूँ तो ये, ये जो पार्टिकल है अगर पहले से ही नजदीक है तो इसका फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा, है कि नहीं? और एक ऐसा लिक्विड जिसके पार्टिकल बहुत दूर दूर हैं, बहुत दूर दूर हैं, तो उसके बीच में इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन बहुत कमजोर है और बहुत कम, कमजोर है, तो जब मैं उसको फ्रीज करूँगा तो फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू हाई होगी। कहीं ना कहीं फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू डिपेंड करती है कि हमारा जो लिक्विड है उसका नेचर कैसा है। अगर हमारे लिक्विड के बीच में इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन स्ट्रोंग है तो फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा, और अगर इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन बहुत कमजोर है तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा। ठीक है बच्चों, अब हमें पढ़ने हैं factor affecting freezing point. Factor affecting freezing point. कहीं ना कहीं फ्रीजिंग जो है, फ्रीजिंग जो है बॉइलिंग का उल्टा है, बॉइलिंग से अपोजिट चीजें होगी यहाँ सारी की सारी, ठीक है ना। तो पहला जो फैक्टर है बच्चों वो है nature of liquid, nature of liquid, ठीक है ना। चलो मैं समझाता हूँ तुम्हें यहाँ नेचर ऑफ लिक्विड क्या है। नेचर ऑफ लिक्विड ये है, on increasing, on increasing interparticle attraction, interparticle attraction, freezing point of liquid, freezing point of liquid decrease. बच्चों अगर, अगर तुमसे दो लिक्विड दे देता है, कोई भी दो लिक्विड दे दे हमारी केमिस्ट्री को और कहे कि इन दोनों में बताओ किसका फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा किसका कम होगा, तो हमें केवल एक बात देखनी है किसके पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमें ज्यादा स्ट्रोंग लग रहे हैं, और वो हम पहचान सकते हैं। जिसके, जिस लिक्विड के पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रोंग होंगे उसका फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है, और जिसके फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक होंगे उसका फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा। पहला फैक्टर हो गया बच्चों नेचर ऑफ लिक्विड। दूसरा फैक्टर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर।
Atmospheric pressure. देखो बच्चों, अभी जब हम बॉइलिंग पढ़ के आए थे, बॉइलिंग पॉइंट पढ़ के आए थे, तो मैं ये कह रहा था जितना ज्यादा होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जितना ज्यादा होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट होता था, क्योंकि बॉइलिंग में हमें क्या करना पड़ता था, वेपर बनाने पड़ते थे। वेपर बनाने के लिए वो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऊपर से लग रहा है हमें उसके साथ टक्कर लेनी पड़ती थी, बाहर निकालने के लिए भाई टक्कर करता था लिक्विड। तो जितनी ज्यादा एटमॉस्फेरिक प्रेशर उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। लेकिन अब जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, जो बाहर का प्रेशर लग रहा है, वो कहीं ना कहीं मदद कर रहा है ना फ्रीजिंग में, क्योंकि बाहर का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगेगा वो कंप्रेस करेगा पार्टिकल को नजदीक आने के लिए, और नजदीक आने के लिए कंप्रेस करेगा, तो इसका मतलब हमारी फ्रीजिंग में हेल्प कर रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जितना ज्यादा होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हमारा फ्रीजिंग पॉइंट उतना ही कम होगा, उतना जल्दी हमारा फ्रीजिंग का प्रोसेस हो जाएगा। तो मैं यहां लिखता हूं बच्चों, on increasing atmospheric pressure, on increasing atmospheric pressure, freezing point decrease, freezing point decrease. ठीक है, मैं कह सकता हूं फ्रीजिंग पॉइंट जो है, फ्रीजिंग पॉइंट जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। बच्चों इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है कि अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बढ़ाऊंगा, अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बढ़ाऊंगा तो हमारे फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू, फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू कम हो जाएगी। और अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, अगर मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डिक्रीज करूंगा, अगर मैं डिक्रीज करूंगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, तो फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू, फ्रीजिंग पॉइंट की जो वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। अब देखो, अगर मैं शिमला और दिल्ली दोनों का फिर से एग्जांपल लेता हूं, शिमला हाइट पे है, हाइट पे है तो वहां एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है। दिल्ली अगर मैं बात करूं शिमला के कंपैरिजन में दिल्ली नीचे है, तो दिल्ली में एटमॉस्फेरिक प्रेशर शिमला के कंपैरिजन में ज्यादा होगा। अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा है तो फ्रीजिंग पॉइंट दिल्ली में कम होगा। तो मैं यहां कह सकता हूं, नोट डाल के लिख सकता हूं क्या, freezing point, freezing point of water is lower in Delhi than Shimla. और इसका रीजन बच्चों वही देना है, ड्यू टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये सब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण हुआ है। सही है यहां तक की बात। चलो बच्चों अब नेक्स्ट वाला फैक्टर और पढ़ लेते हैं हम।
क्या? Addition of non volatile substance. देखो अभी जो हम पढ़ के आए थे बॉइलिंग, बॉइलिंग में हम क्या पढ़ रहे थे कि जो नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस का अगर मैं एडिशन कर देता हूं तो वो बॉइलिंग पॉइंट को बढ़ा देता था, लेकिन फ्रीजिंग में क्या वो उल्टा करेगा? नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस को अगर मैं ऐड करूंगा पानी के अंदर तो वो फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर देता है। बच्चों अगला है नंबर तीन, नंबर तीन है addition of non volatile substance, addition of non volatile substance, non volatile substance, ठीक है, ये भी फ्रीजिंग पॉइंट को अफेक्ट करता है। जैसे मेरे पास फिर से वही पानी है, पानी है ये, पानी का फ्रीजिंग पॉइंट अगर मैं देखूं एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर पानी का फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस है पानी का फ्रीजिंग पॉइंट। और ये मैंने एक साल्ट सॉल्यूशन ले लिया, ये मैंने साल्ट का सॉल्यूशन ले लिया। साल्ट के सॉल्यूशन का मतलब इसमें सॉल्ट है और पानी है, दोनों है, आप दोनों है, इसमें सॉल्ट भी है। अब सॉल्ट के बारे में मैं बता रहा था, कहीं ना कहीं ये वेपर बनने से रोकता है, बाहर पार्टिकल को नहीं जाने देता। अगर बाहर नहीं जाने देता तो कहीं ना कहीं इकट्ठा कर रहा है, इकट्ठा कर रहा है तो फ्रीजिंग में हेल्प कर रहा है। अब सुनो जरा ध्यान से, इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा, इस सॉल्यूशन का जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो लेस देन जीरो डिग्री सेल्सियस होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस से भी कम होगा, क्योंकि इसमें मैंने साल्ट मिला दिया, एक non volatile substance, non volatile substance freezing point को कम कर देगा। पहले कितना था? जीरो, जीरो से भी कम कर देगा, इसका मतलब नेगेटिव में आएगी वैल्यू, ठीक है, माइनस वन या जो कुछ भी आता है। तो बच्चों मैं यहां लिख रहा हूं addition of non volatile, non volatile substance will decrease the freezing point of water, freezing point of water. This is because, this is because addition of, addition of non-volatile substance, non-volatile substance will help in freezing, freezing में वो हेल्प कर रहा है।
फ्रीजिंग को और जल्दी करा रहा है वो, इसीलिए फ्रीजिंग पॉइंट की वैल्यू कम होगी। ठीक है बच्चों, देखो बच्चों अब आज हमने दो ही टॉपिक पढ़े, एक फ्रीजिंग पॉइंट एक बॉइलिंग पॉइंट, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बच्चों अच्छे से करना है तुमने इनको, अगर इनसे रिलेटेड कोई भी तुम्हारी प्रॉब्लम है पूछना है मेरे से, और वो जो प्रॉब्लम सीट है वो अच्छे से सोल्व करनी है। जब पूरी तुम्हारी प्रॉब्लम सीट हो जाए उसमें जो भी डाउट आएँगे वो डाउट हम फिर सोल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, ये, अ, आज का लेक्चर और जो कल हुआ था लेक्चर, उन दोनों को अच्छे से कर लेना। फिर कल मैं एक और लेक्चर लूँगा तुम्हारा, उसके बाद तुम्हें फिर से एक और प्रॉब्लम सीट मिल जाएगी, तो उससे पहले तुमने वो वाली प्रॉब्लम सीट सोल्व कर लेनी है। बच्चों मेहनत करो, ठीक है, थैंक यू।